हेलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आज आपकी सेस्टी चैप्टर नंबर वन पॉलिटिकल साइन्स का जो चैप्टर नंबर वन ऑन इक्वेलिटी लिया था उसके सेकंड क्लास से पार्ट भी है आज आपन आगे पड़ेंगे अभी तक अपने कुछ काहने पड़ी यह कांता की काहने पड़ी थी जो वोटिंग लाइन में तो उसे बराबर मिलता है लेकिन जब ऑस्पिटली लाइन में बेटी को लेकर जाती है तो वहां पे सिर्फ गरीबी लाइन में लगते हैं तो वहां पर उसे एक्वेलिटी नहीं मिलती और ऐसे ही एक अपने एक रहते थे ठीक है यह दो काहने पड़ी थी अब एक काहनी और पड़ेंगे पन दो स्टोरी इसके लिए इसने लिए इसने जो एसा कुछ हुआ जो ज़्यादा तर बारत के सभी इसों में होता है यह काहनी एक मिस्टर और मिसिस अंसारी की है जो की एक अपार्टमेंट पर लेना चाहते थे सिटी में उनके पास पैसा काफी था इसलिए रेंट की कोई प्रॉब्लम नहीं थी उनके पास अब यह वह एक प्रॉपर्टी डीलर के पास गए कोई जगह टूनने के लिए यह प्रॉपर्टेंटेश जगए यह प्रॉपर्टेशन जान पते हैं यह हैं और पहले ही आपार्टमेंट देखने गए अपार्टमेंट मतलब घर और अंसारी को काफी अंसारी जों लेकिन जो लेंड लेड़ी यानि जो किराया देन जो मकान मालकिन थी जो किराया पे देना चाहती थी अपार्टमेंट जैसे उन्हें पता चला मिस्टर और मिसिस अंसारी और ये पता चला कि वो नॉन वेजटेरियन है नॉन वेजटेरियन खाते है तो उन्होंने रेंट पे देने से मना कर दिया और क्या का कि इस बिल्डिंग में अपार्टमेंट के बिल्डिंग का एक मकान होता है अपार्टमेंट में बहुत सारे मकान and the property dealer were surprised to hear this because they could smell fish being cooked in the neighbor's house अब दोनों सब शौक हो गए क्योंकि पडोस के मकान से fish पकाने की smell आ रही थी the same excuse was repeated in the second and the third apartment और वो बारी-बारी सभी apartments में गए मकान rent पे लेने की बात की तो सब भी ने यही का कि आपे non-vegetarians allowed नहीं है finally the property dealer told them that they might want to change their names and call themselves Mr. and Mrs. Kumar और finally property dealer ने कहा कि ऐसे तो आपको घरी नहीं मिलेगा ऐसा करो आप अपना नाम चेंज कर लो एक non-vegetarian से vegetarian नाम रख लो जिससे ऐसा लगे ही नहीं कि non-veget खाते होंगे Mr. and Mrs. Kumar रख लो the ansaris were reluctant to do this and decided to look some more और ansaris को बहुत बुरा लगा कि हम हमारा नाम चेंज क्यों करें ठीक है हमारी identity क्यों चिपाए और उनने का कि हम और कोई apartment देख लेंगे in the end it took a whole month for looking at apartments before they found a land lady who was willing to give them place on rent और लगबग पूरा एक महीना लग गया उनने rent apartment डूणने में तब जाके उनने land lady एक मकान मालिकिन मिली ऐसी जो उनने मकान rent पे देने की तयार हुई कहने का मतलब यह है कि लोग बराबर नहीं मानते non-vegetarian से गिर्णा करते हैं vegetarian सोसते हैं कि भाई यह तो non-veget खाते हैं तो यह अशुद्न हैं इनसे दूर रहे हैं तो इस तरह की असमानता हमारे देश में कई जगे पे प्रचलेता है recognizing dignity dignity का मतलब होता है आदर, सम्मान, respect तो सभी को आदर, सम्मान बराबर मिलना यह वाली बार topic अपन पढ़ेंगे तो आभी तक अपने पढ़ा कि जिस religion को जिस जाती को अपन बिलॉंग करते हैं जिस धर्म को अपन बिलॉंग करते हैं जिस background को अपन बिलॉंग करते हैं अपन male हो चाए female हो यह decide करता है कि हमारे साथ समान बिवार होगा या नहीं होगा अगर हम निचली जाती को बिलॉंग करेंगे तो समान बिवार नहीं होगा और अपन high caste पैसे वाले उची जाती के लोग होंगे तो हमारे साथ समान बिवार होगा ऐसा होता है ओम प्रकास वालमिकी और अंसारी की दोनों कानियों में दोनों से बराबर अधिकार नहीं मिला या दोनों से बराबर एक्वल बरताव नहीं हुआ उनको उनसे असमानता की गई और भेदबाव किया गया कास्ट जाती और धर्म के नाम पर जब लोगों को say unequal वेवार हो वेवार कैसा हो ऐसमानता का बरताव हो तो उनके डिगनिटी उनका मान समान तूटता है ठेज पहुंसती है the dignity of both arm ओम प्रकाश वालमिकी and the answer is was violated because of the way in which they were treated और इसी तरीके से ओम प्रकाश वालमिकी और अंसारी की dignity मान समान को तोड़ा गया उनको ठेज पहुंचाए गई जिस तरीके से उनके साथ वेवार हुआ और जिस तरीके से ओम प्रकाश वालमिकी से स्कूल साफ कराए गया उसकी जाती के कारण क्योंकि वो दलित था तो इस तरीके से बाकी स्कूल के बच्चों ने और टीचर्स ने उसके dignity को तोड़ा ठेज पहुंचाया hurt किया उसकी समानता respect को आधर को और उसे ऐसा feel कराया जैसे कि वो बाकी बच्चों से छोटा है कम बराबर है उनसे नीचे उनके बराबर नहीं है being a child ओम प्रकाश वालमिकी could do very little about the situation that he was in अब क्योंकि सुरू में ओम प्रकाश वालमिकी एक बच्चा था छोटा तो वो ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता था अपनी situation को लेकर it was his father who on seeing his son felt angry by this unequal treatment and confronted the teachers लेकिन उसके पिताजी ने जब देखा तो वो काफी गुसा हुए और इस ऐसमान बढ़ताओ के कारण और teachers को आड़े आतो लिया मतलब teachers को डार्ट फटकार लगाई और उन्हें कहा कि आप ऐसा नहीं कर सकते अनसारी के मान सम्मान को भी ठेस पहुची जब लोगों ने मना कर दिया उन्हें अपार्टमेंट किराय पे देने के लिए और जब डीलर ने कहा कि आप उन्हें नाम चेंज कर लो तो उनका सम्मान आदर सेल्फ रेस्पेक्ट रेस्पेक्ट आत्म सम्मान ही था जो जिसके कारण उन्हें ने मना कर देंगे हम अमरा नाम नहीं बदलेंगे ओम प्रकाश और अंसारीश को ऐसा बरताव होना ये उनके साथ इसा नहीं होना चाहिए था उनका मान सम्मान और आदर उनके साथ वैसा ही होना चीज जैसा बाकी लोगों के साथ होता है अब बात करते हैं equality in Indian democracy भारती है लोगतंतर में समानता लोगतंतर है यानि हमारे देश का समविदान हमें कैसे समान बनाता है वो चीज देखते हैं the Indian constitution recognize every person as equal भारत का सम्मेंदान सभी को बराबर मानता है this means that every individual in the country including male and female persons from all caste, religions, tribes, educational and economic backgrounds are recognized as equal और इसका मतलब है कि हर इंसान देश का हर इंसान चाहे हो male हो चाहे स्थरी हो चाहे पुरश हो किसी भी caste, किसी भी मतलब जाती, धर्म, किसी भी community, किसी भी community, किसी भी संस्ता से या किसी भी background से चाहे वो गरीब हो चाहे मीरों बिलॉंग करता हो सब बराबर है this is not to say that inequality ceases to exist इसका मतलब यह नहीं है कि भाई inequality ऐसा मानता हमारे देश में अगर समीदान ने कह दिया तो कोई ऐसा मानता है ही नहीं है हमारे देश में it doesn't, ऐसा नहीं है, कई जगह पर ऐसा मानता है but at least in democratic India the principle of the equality of all persons is recognized लेकिन कहने के तोर पर लोग तंत्र बारत में सभी को बराबर माना गया है while earlier no law existed to protect people from discrimination and ill treatment लेकिन आजादी से पहले जब समीदान नहीं बना तो कोई ऐसा कानून ही नहीं था जो लोगों को भेदबाव और गलत बरताओं से बचा सके now there are several that work to see that people are treated with dignity and as equal लेकिन अब आजकल ऐसा हो गया है शिक्षा बढ़ रही है समीदान ने कानून बना दिया थी कि लोगों के साथ बराबर आदर पूरे सम्मान के साथ बराबर लोगों को माना जाता है this recognition of equality includes some of the following provisions in the constitution और ऐसा बारत को मलब सभी को बराबर जो माना गया है उसके कुछ कारण संविदान में जो दिये गए है first that every person is equal before the law पहला की कानून के सामने सब बराबर है what is this means that every person from the president of the country to kanta a domestic worker has to obey the same laws इसका मतलब कि चाहे देश का राष्टपती हो चाहे एक छोटी सी worker जिसकी काने अपने पड़ी कानता वो क्यों ना हो सभी को same नियम मानने पड़ेंगे second no person can be discriminated against on the basis of their religion, race, caste, place of birth और whether they are female और male और किसी भी व्यक्ति से कोई बेदबाव नहीं हो सकता उनके धर्म के आद पर, जाती के आदार पर ठीक है और उनकी जिगह जहां पे वो जन्मे उसके आदार पर चाहे वो female हो या female हो किसी के साथ कोई बेदबाव नहीं हो सकता third every person has access to all public places including playground, hotel, shop and markets और हर व्यक्ति पब्लिक जो property है हर जिगह पे जा सकता है जिसे ground, playground होँआ, hotel हुई, shops हुई, market हुई, सब लोगों को जाने का अधिकार है किसी लोगों को वाँ जाने से रोका नहीं जा सकता all person can use publicly available wells, roads, bathing, guards, सभी लोग जो publicly जो चीज काम में ली जाते हैं, जैसे कोई अगर कुआ काओं में ले जाता है, रोड काम में ली जाती है, या फिर घाट जहां पर सनान की जाते हैं, कोई भी धर्म का कोई भी लोग वाँ पर जाके काम में ले सकता है fourth, untouchability has been abolished, और चौता सभीदान में सबसे बड़ी बात क्या होई, छुआ छूट की जो कहते थे हैं इसको मत छूओ, अप अवित्रो जाओगी, तो उस untouchability को नश्ट कर दिया गया है, उसको एक अपराद बता दिया गया है, तो हमारे सभीदान ये काम करके, समान अधिकार लाने की तरफ, मनलब समान लोगों को अधिकार दिया है, और लोगों में बराबरता समानता लाने की कोशिश, equality लाने की कोशिश की है, the two ways in which government has tried to implement this equality is guaranteed in the constitution, is first through laws and second through government programs and schemes to help disadvantaged communities, अब दो तरीके से, लोगों को बराबर लाने के लिए, गवर्रमेंट ने दो तरीके से काम किय है एक तो कानून बनाए है सक्त कानून बनाए है और सेकंड की कुछ प्रोग्राम से लाए है कुछ स्कीम चलाई है जिससे गरीब जो लोग जिनके साथ भेदवा हुआ है उनको वापस उपर उठा कर जो उचे लोग है उनके बराबर लाया जा सके there are several laws in India that protect every person's right to be treated equally कई ऐसे नियम है कि हर वेक्ति को बराबर व्यवार होना चीए समान व्यवार होना चीए यह चीज बताते है in addition to laws the government has also set up several schemes to improve the lives of communities and individuals who have been treated adequately for several countries तो सक्त कानून बनाने के साथ-साथ लोगों को बराबर बनाने के लिए जो लोग काफी टाइम से जिनका साथ सोशन हो रहा है जिनके साथ बेदवा हो रहा है जैसे ओम प्रकाश वालमी की और अंसारी तो उन लोगों को उपर उठाने के लिए भी कई लोग गवर्मेंट कई स्कीम कई प्रोग्राम चला रही है these schemes are to ensure greater opportunity for people who have not had this in the past और ये schemes के ensure करती है कि जो लोग जिनको पहले मौका ही नहीं मिल पाया उपर उठकर पैसा कमाने का अच्छा जीवन बनाने का अच्छा इंसान बनने का तो उनको extra opportunities दीता रही है ताकि वो समाज के जो उचे लोग है उनके बराबर आ सके one of the steps taken by the government includes the midday meal scheme कुछ एक ऐसी step है जो midday meal जो government school हों में बोजन दिया दा था फ्री वो scheme चलाई है this refers to the program introduced in all government elementary schools to provide children with cooked lunch और इस scheme में क्या है जितने भी government की जो छोटी schools है primary जहाँ पे छोटे बच्चे पढ़ने आते वहाँ पे बच्चों को free में पकावा lunch दिया जाएगा दोपर में Tamil Nadu was the first state in India to introduce this scheme in 2001 और Tamil Nadu पहला ऐसा राज जिता जिसने ये scheme चालू की थी the supreme court asked all state government to begin this program in their schools within six months और उसके बाद supreme court ने आदेश दिया था कि देश के सभी स्कूलों को सभी राज्यों को सभी स्कूलों को ये scheme अपने स्कूल में चलानी छे महिने के अंदर चालू कर रही है this program has had many positive effects इससे कई अच्छे परिणाम आए these include the fact that more poor children have begun enrolling the regularly attending school इससे ये परिणाम हुआ कि खाने के लालच में ही सही लेकिन गरीबों के बच्चे स्कूल जाने लगे और पढ़ाई करने लगे the teachers reported that earlier children would often go home for lunch and then not return to school but now with the midday meal being provided in the school their attendance has improved और teachers बताते हैं कि पहले बच्चे खाना खाने के लिए घर चली जाते थे lunch में और वापस आते ही नहीं थे लेकिन क्योंकि इस scheme के द्वारा अब उनको बोजन स्कूल में दिया जा रहे तो उससे उनकी attendance इंप्रूव हुई है अब वो स्कूल मलब लंच में घर जाते ही नहीं है तो रेगुलर स्कूल अटेंड करते हैं देर मदर्स फो अर्लियर है तो इंटरोग देर वर्क तो फीड देर चल्डरन अट हूम दूरिंग दा डे प्रिजाइस बिकास्ट बोथ लोगों का कास्ट वो भी खतम हूए क्यों चाहे उंची कास्ट का बच्चा बच्चा हो सभी एक साथ इस मील को खाते हैं बोजन खाते है दो पैर में जो midday meal scheme को द्वारा भोजन मिलता है in quite a few places दलित women have been employed to cook the meal और कई जगह पे तो इन सी schemes में भोजन पकाने के लिए दलित मैलाओं को भी काम में लिया गया है और midday meal ने उन बच्चों को भी मदद किये जो बच्चे भूख के चले आ जाते ते गरीबी के कारण वो खाना नहीं खा के आते ते और पेट खाली होने के कारण भूख के कारण वो अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाते ते तो आप क्योंकि उन्हें स्कूल में बोजन मिल जा किसी भी कास्ट के हो सकते हैं कोई Muslim हो सकता है कोई दलेत हो सकता है कोई लेकिन सब एक साथ बैटके खाना का रहे हैं स्कूल में और टीचर सबको खाना पर हो सरी है तो ये midday meal प्रोग्राम चला है जिससे काफी लोगों में कम से कम बच्चों में समानता लाने में काफी हुई और बच्चों को भूग से भी निजात मिली और पढ़ाई भी अच्छे से हो पाई तो बच्चों आज के लिए तना ही ठीक है आप बच्चावा पार्ट अपन तीसरे पार्ट में पार्ट सी में पढ़ेंगे जिसमें अपना चेप्टर कंप्लीट हो जाएगा मुझे उ